आज मैं आपको बताएंगे कि कोई भी सोफ्टेर आप स्क्रीन रिकोडर वाला यानि आप कोई कंटेन ऐसा बनाते हैं जिसमें आपको अपने पीसी की या अपने लेक्टोप की स्क्रीन की डिकोडिंग करना रिक्वार्मेंट है आजिसमें पीच़्ीन की मीच्राइब करते हैं प आफ स्क्रीन कि करते हैं म otros अम्हें उसके लिकूडेर की रिक्वार्मेंट होती हैं स्क्रीन डिकॉड़ों जैसी आप लोग लिखेंगे तो बहुत साला इसक्रीन डिकॉड करने वाला सौफ्टेयर मिल जाएगा है कुछं है जो software free-of-cost है तो free-of-cost वाले software को आप लोग डाउडोड करेंगे डाउडोड करने के लिए हमने screen recorder वाले software पर लोग क्लिक करेंगे जैसे हम लोग download free करते हैं तो आप देख सकते हैं download software हमरा download section में download हो रहा है तो सिंपल कुछ step में डाउनलोड हो चुका है, डाउनलोड होने के बाद हम लोग इस पर डबल किलिक करेंगे, डबल करने के बाद नेक्स पर किलिक करेंगे, क्योंकि आप डाउनलोड करने के बाद next step होता, जी step सी हम लोग इसको stall करते हैं, लूम इस वीडियो में हम आपको download to employ तक बता रहे हैं, कि आप system record software को download कैसे करते हैं and install कैसे करतूए है, तो इसके लिए हम the next करना होगा, फिर हम लोग agree पे click करेंगे, फिर नेक्षक करेंगे. फिर यहाँ पर do not create यहीदि आप इस्क्रीन पर उटकट करना नहीं चाहते तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद next करेंगे, next करने के बाद यह हमारा जो screen recorder है, वो install होना start हो जाएगा, और कुछी second में, कुछी minute में यह download इस install हो जाएगा, और install होने के बाद आपके desktop पर यह लोग icon automatic क्रेट करके आपको जेदेंगे, जहां से आप लोग video मनाना start कर सकते हैं, कुछ second का हम लोग एक-दो minute का वेट करते हैं, और इसका install होने दख हम लोग वेट करेंगे, और जो भी software आप download कर रहे हैं, हर वेबशाइट पर उस software का download करना, उस software का use करना, उस software से आप क्या-क्या work कर सकते हैं, उसका यहां पर एक sample video भी लड़ा हुआ है, आप इस video को use करके आप इसको install करना यहां से भी आप सीख सकते हैं, और इस पर वर्क कैसे करेंगे वह भी आप यहां से सीख सकते हैं, तभी हमारा download installing चल रहा है, 20 seconds और वेट करेंगे, यहां करेंगे अब फिनिश पर किलिक करेंगे, फिनिश पर किलिक करने के बाद आप देख सकते हैं, आपका screen recorder का आइकोन है, इस्टोल होने के बाद वह आपके desktop पर सोगोने लगा है, तो symbol हम लोगों ने आज आपको बताया है कि आप फिर यह आप कोस्ट में कोई भी screen recorder अपने laptop में डाउनलोड कैसे कर सकते हैं और इस्टोल कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों यह वीडियो गर आपको helpful लगा हो, अमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलिए धन्यवाद इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताएं वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करें हन्यवाद